प्रियादिवारी शुरुआत करते हैं खबरों की उससे पहले नजड़ा होते हैं इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी खबर इस वक्त की बड़ी खबर उत्रा खड़ में बारिश को लेकर रेड अलट जाली ऑसम विभाग ने दिये सुझा चोटी नदियों के पास वहने वारे लोग रहे साथा वही लागों में को सकती है भारी इस वक्त की बड़ी खबर आपको देरादून से बता रहे हैं जहां पर रेड अलट मौसम विभाग की तरफ से जारी क्या क्या है इस वहां से बारिश लगातार होती जारी है उसको देखती है मौसम वाले लोग हैं वो पूरी तरह में साब खान हो जाए क्योंकि गई लाग कर रेड एरड जारी कर दिया गया है जो नबीयों के पास जो रोग रह रहे हैं वो साब खान हो जाए क्योंकि कई लाखों में मारी वारिश वोने की संभाव ना है बड़ी कबर सामने आ रही है इस वक्त की देवस्थानम बोल्ट के दिरोड फिर भड़ की चिंगा लिया तिर्थ पुरोईतों रे आंदोलन का एलान किया है विकिस जून से होंगे अनिस्चित काली प्रदर्शन चारो धावों में आज से काली पट्टी बांग कर पूजा करेंगे तो बड़ी कबर स्वक्त की देहरा दून से है जहां पर देवस्थानम बोल्ट के विरोध में एक बार फिर से चिंगारिया भड़ की हुई नजर आ रही है तिर्थ पुरोईतों ने आंदोलन का एलान कर दिया है जो आई किस जून से अनिस्टित काली प्रदर्शन का एलान किया गया है चारुधावों में आज से काली पट्टी बांग कर पूजा की जाई पर नजट आ होते हैं इस वक्त की टॉप हेड्लाइन पर पर नजट रिल्लू को लखनव पुलिस ने हाउस अरेस्ट किया देश में लगातार चौथे दिन एक लाग से कम आए कोरोना की केसे आज फिर बढ़े पैट्रोल डीजल के दाब जन्सेक्स 130 रंकों की उच्छाल के साथ पुला है जन्ता को बिजेपी से उमीद नहीं अखलेश यादों का ये बयान सामें आया है नजरालते उत्रखन की खास खबरों की तरफ रुड़की में भारती जन्ता पार्टी वा पंजाबी कल्यार महासभा की ओर से वेक्सिनीशन कैम्प का आयोजन किया गया इस वेक्सिनीशन कैम्प में इलाके के लोगों ने बढ़ चड़ के हिस्सा लिया मौके पर पूर्व जिलाव पाद्यक्ष वरिष्ट समाज सेवी संजे अरोडा ने बताया किस कैम्प के आयोजन में 45 साल से अधिक वर्ष के लोगों को वेक्सिनेशन किया जा रहा है और प्रथम डोज उनको लग चुकी है और अब उनको 84 दिन के बाद वेक्सिनेशन कैम्प में निश्वल को दूसरी डोस लगाई चा रही है वहाँ पराय सभी बुजर्ग व्यक्तियों ने इस कैम्प के द्वारा लोगों को बड़ी रहात मिली है भारत्य जन्ता पार्टी, पंजाबी कल्यान महासाबा, रुड़की विकासमंच और टीम जीवन के सहयोग से आज हमारा चोथा कैम्प यहां गनेश्कूर में हमने साई प्लाजा में लगाया था पहला जो आर्टी टीस्यार और वेक्सिनेशन कैम्प हमने पहला लगाया था वो रामनगर में बारादगर में लगाया था दूसरा केम्प हमें केवल वैक्शिनेशन के लिए लगाया था 45 probablyƏ थाelse में लगाया था वह केम्प हमारा जो लगाया था फ्रेम मंदिर में लगाया था आज यह जो केम्प लगाया है 45 पलस वालोगी लिए और जिनके दिन 84 हो गए हो दूसरी डोज के लिए उनका केंपिया आज गनेश्पूर साइए साथी सौंदर्य करण के काम को भी तेजी से बढ़ाया जा रहा है जिला उद्यान अधिकारी योगेंदर सिंग चौधरी को निर्देश दिये गए हैं कि इलाकों में मौडल ट्रेनिंग सेंटर भी विख्षित किया जाए वहीं लालकों में अपर पुलेस अधिक्षक डॉक्टर जगतीश चंद्रा इस्थानी चेक पोस्ट करने रिक्षर करने पहुचे और इस दोरान उन्होंने मौजूद पुलेस अधिकारियों को सक्तिनिर्देश दिया है कि आवश्चक वाच्छूट प्राप्त सेवाओं को छोड़कर अन्य सभी गाड़ियों की गहनता से जाच जरूर की जाए मौके पर उन्होंने ये भी कहा कि जिन लोगों के पास RTPCR रिपोर्ट निगेटिव नहीं हो उन्हें ततकाल वापस भेश दे अधिकारी ने चेक पोस्ट पर सुरक्षा विवस्था का जायसा लिया और साथ ही पुलिस कर्मियों को खुद भी सुरक्षा का खास खयाल रखने के निर्देश दिये और लोगों को कोविट के नियमों का पालट करने के लिए भी कहा गया कि लॉक्डाउन में दिरे-दिरे सरकार के द्वरा ढील दे जा रही है इससे मार्केट में भी कावी मुवमेंट है और सड़कों में भी मुवमेंट बढ़ रहा है कोविट एप्रोपियर का पालन सोसल डिस्टेंसिंग का पालन होते रहे इसके लिए को नहें जितना कोदवाली का स्टार है उसको ब्रीफ किया जा रहा है आज चेक कोस्ट पर जो यहां पर डूटी करनी है उनको बदाया जा रहा है कि जो बाहर के जनपत से आने वाले कंपल सरी है तो इसको स्टिकली चेक लालकुआ कि अमेटकर नगर वाल्ड में एक जंगल के पास नवजात बच्चे का शव मिला नवजात के शव को देखकर रिलाके में हरकम मजगया इस्थारी लोगों ने पुलिस की टीम को सूचना दी सूचना के आधार पर पुलिस ने वहीं कलियर में विजलन्स विभाग को सफलता हाथ लगी है दरशल विजलन्स टीम को दरगा में तैनात एक करमचारी के जरिये शिकायत मिली थी कि दरगा प्रबंदक रिश्वत की मांग करता है आरोप है कि आरोपी प्रबंदक दरगा करमचारी से तनख्वा बनाने और उसे फिर से नौकरी पर रखे जाने के नाम पर रिश्वत ले रहा था। इस बात की जानकारी मिलते ही टीम एक्टिव हो गई। और जोईन मजिस्ट्रेट के निर्देश पर टीम ये दरगा प्रबं लकसर में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने कई किलो गौमास के साथ दो तसकरों को गिरफतार कर लिया है। पुलिस की हिरासत में तसकरों ने कई लाकों में अपने काम के बारे में जानकारी दी। पकड़े गए आरोपियों के खिलाफ गौवन शहत्य अधिनियम के तहत केस दर्श कर लिया गया है पुलिस का ये कहना है कि आगे भी पशु तसकरों पर शिकंजा कसने के लिए कारवाई जारी रहेगे प्रदेश सरकार के आदेश पर और कोरोना मामारी को देखते हुए नरिद नगर सहित कई इलाकों में चेकिंग अभ्याण चला जा रहा है पुलिस चौकी में बाहरी राज्यों से पहाड के में आने वालों की सविश पाविण पयान चला जा रहे रहेगी जब तक कोरोना के मामले ख़त नहीं हो जाते हैं। एंटिजन टेस्ट के एंट्री नहीं दी जा रही है। और चाहे कोई कहीं से भी लोकल या एक दिन के लिए भी कहीं पर जा रहा है। यहां मंत्री अर्विन पांडे भी शामिल हुए। सामना करना पड़ता है। अब जाकर यहां रोड का काम पूरा किया गया है। हम होते हैं वो जन्हित के लिए किये जाते हैं और योग राम जिसका हिंदुस्तान नहीं बिश्व के अंतर जिसका नाम है। और विश्व के कोने कोने से लोग यहां अपने इलाज के लिए आएं। बाबाजी से अफरबाल देने के लिए आएं। और वहां की फरिके टूटी फूटी नाओ इसे कहीं न कहीं उत्रा खंड के छबी की ख्राब होती है। तो हम लोगे संग्यान में आया और बाबाजी ने तो फरक के लिए कहा भी नहीं था इनुने तो कभी भी नहीं कहा। हम एक दो बागा है हमको लगा कि देश के कोने कोने से लोग यहां आते हैं तो यहां की उत्रा खंड के छबी अच्छी लेके जाएं। इसे निमित हमने जिला पंचात को निकदेशित किया और हमारे डिपार्टमेंट के सभी अधिकारी क्रम्चारियों को मैं धन्यवाद दूँगा और मैं कोवीड काल के द्वारान सब लोग स्वस्त्र हैं आप लोग भी स्वस्त्र हो मैं सब काम ना देते हैं। जब सारी दुनिया यहां पर आ रही है तो यह बहुत उबर खाबर रोड है और यहां पर आकर के लोगों को काफी कश्ट हो रहा है तो इस कोरोना की महामारी के काल में भी एक तरफ जहां स्वास्थ्य सिवाओं का दबाव था उन्हों अपने स्वास्थे सिवाओं के उत्तरदायतों को पूरा करते हुए भी यह समृध्धी के कारियों को प्रगती दी और स्वास्थे और समृध्धी का एक समनवे करते हुए यहां पर आज यह रोड बनने से मुझे बहुत प्रसंद फैलालकुआ कोटवाली छेत में तीन यूवतियों को काम के बहाने स्विमिंग पूल पे ले जाकर दो लोगों द्वारा उसके साथ दुशकर्म करने का मामला सामने आया है और इसने पीरिता की तहरीर पर मुकदमा दर्श कर लिया है और जाज भी शुरू कर दी है पीरित यूवतियों ने बताया कि आरोपि उनको काम के बहाने वाटर पार्क ले गए जहां उन्होंने इस घटना को अंजाम दिया जब यूवतियां आरोपियों के चंगुल से बशने का प्रयास कर रही थी तब उनके बीच मारपीड भी हुई आपको बता दे कि घटना स्थल पर मौजूद लोग मूग दर्शक बने रहे और पीरिता की तहरीर पर पुलिस ने मुकदमा दर्श कर लिया और साथी आरोपियों की तलाज भी शुरू कर दी है मरिशिकेश में संगर्श समीती के सैक्रो प्रदर्शनकारियों ने विदान सबाध्यक्ष कारयाले का घेराव कर रहे सर्वदलिय संगर्श समिती के सैक्डो प्रदर्शनकारी विदासबाद दक्ष कार्याले का घेराव कर रहे घेराव करने पहुचे प्रदर्शनकारीों को पुलिस ने IDPL गोल चक्कर के पास रोक लिया मौके पर भारी पुलिस बल तैनात रहा कि हमारा मुख्यरुप से विधायक जी से विधानसभाद जी से जबाब मांगना है कि वह एक पत्र तो हमें दे दिजिए जो आपने गोशना करी उसका पत्र दे दिए क्योंकि हमें विद्वाई जी की बात का विश्वास नहीं है चाहे वो सिर्देव सुमन विश्वाव इसलिए उनकी भर्वली बातों में कताई विश्वास नहीं है जब कोई सरकार जब कोई जन्पर्दमीदी जन्ता की अभेलना करना लगता है और सुक्त वस्ता में आ जाता है जन्ता के बीचित्रा बलांदुन हो रहा है और छेत्री विधायक दिक विल्कुल अंसुना कर द बड़ा अंदुन हो रहा है अब एद रूप से एक टोट लाजा लगाया जा रुक करते अगली खबर के और रुड़की के पुरानी तहसील में अग्याद बदमाशों के होसले बुलन दिखाए दे रहे हैं अग्याद बदमाशों ने एक अधिवक्ता की गोली मार का रत्या कर दी घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस के उच अधिकारी मौके पर पहुच गए घटना स्थल का मुआयना करते हुए पदमाशों की धरपकड के लिए पुलिस ने चेकिंग अभियान भी शुरू कर दिया साथी म्रतक अधिवक्ता के शफ को पोस्टमॉटम के लिए भी की भिजवा दिया है मृतक के परिजनों को भी घटना की सुचना दे दी गई है वहीं इस पूरे मामले में एसपी देहात प्रमेंद्र सिंग डोबाल का कहना है कि फिलहाल पूरे मामले की जाज की जा रही है और पोस्टमॉटम रिपोर्ट आने के बाद ही आगे की लकसर के सुल्टान पूर्चेत में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने पश्यों के तश्करों को गिरफतार कर लिया है आपको बता दे कि पुलिस दो तश्करों को गिरफतार कर लिया और जबकि एक फरार हो गया है पुलिस ने तीनों आप राधियों की ख पिलाव मुकदमा दर्श कर लिया है और पुलिस फरार हुए आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है हमारी गस्त के दौरान मुद्विकी सुष्टा पर सुल्तानफुर पुलिस द्वारा दो व्यक्यू को रुड की पुलिस को बड़ी कामिया भी हाथ लगी है पुलिस ने स्मैक समेच चोरी की साइदबाई के बरामत किये हैं और दो आरोपियों को भी पुलिस ने गिरफतार किया है आपको बता दे कि स्स्पी के आदेश पर नशे के खिलाफ लगातार अभियान चला जा रहा है इस अभियान के तहद भगवानपुर पुलिस ने हल्लू मज़रत रहे पर बाइक सवार दो व्यक्तियों को रोका जिनके पास से 48 ग्राम समैक के साथ ही चोरी की बाइके भी बरामत की गई है पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया है और उनकी खिलाफ मुकदमा भी दर्श कर लिया है स्वास्विबाग ने शफकत अली चेर्मैन प्रतिनिधी अद्धिक्ष के काम्प कारियाले मुकरबर पुर में विशेस काम्प लगवाया चाहाँ चेर्मैन अद्धिक्ष का टीका करड का कारिक्रम का शुभारम किया गया और 45 साल वालों को टीका करड लगवाने की विवस्था की गए और उन्होंने लोगों से भी कुरोना का टीका लगवाने की अपील की है कि मेरा को हो चुका है और ये मैं मानता हूं कि हमारे जुम्मेदार करेंगे तो मैं मानता हूं कि यह बहुत ज्यादा बढ़ेगी जो लोगों को भर्मित कर रखा है वह बर्मित का दूर हो है है कि सो डेड़ सो के करीब आज हम कर आके रहेंगे तो कि हम अपनी जनता को समझाएंगे चाहे हम घर घर जाना पड़े इसके लिए हम जो अपनी जनता को बहुत कर रखा हैं फिलाल के बुलेटिन में इतना है देशने की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें प्राइम टीवी